ओम सिरीगने साइनम दोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारतिक स्वागत हैं दोस्तो आज एक इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच अक्टूबर सनिवार के रासी फल के बारे में कीह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आप आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज सामाजिक मान सम्मान प्रतिष्ठा प्राप्त होने की संभवना अच्छी है इसलिए अपना प्रियास कर अच्छी सफलता प्राप्त होने में सफल आज आप हो सकते हैं आप एक सुल्जे हुए वक्ती हैं और हर किसी कार्रे को समय केनुसार करने का प्रतन करते हैं इसलिए आपको काम्याबी अच्छी प्राप्त होने की संभावना आज पाई जाती है आज आपको किस्मत का सयोग मिल सकता है कामकाज में आप बहुत जल्दी आगे बढ़ सकते हैं एक्स्ट्रा इंकम भी आज हो सकती है अचानक फाइदा होने के आज अनी को योग बन रहे हैं आपको किस्मत का साथ आज मिलने वाला है पैसो के कामकाज भी आप सुबा सुबा ही निम्टा ले निजी जीवन और आफिस दोनों मामलों में तनाव और दवाव खत्म होगा नए और दिल्चस्प लोगों के मिलने के आज योग बन रहे हैं जिहां दोस्तो आर्थिक लाब के आज आज आपके लिए अनी को योग हैं किसी महत्पपूर्ण कार्रे की सार्थकता के लिए प्रतन सीर होगा कठिन परिश्चरम से रचनात्मक योजनाओं को सार्थक करने में सफल रहेंगे पुराना अठका हुआ धन भी आज आपको वापस मिल सकता है परिवार के साथ आज आप समय विताएं मानसिक सुख और सांती आपको प्राप्थ होगी पुन के कार्रों के पीछे धन का आज व्या होगा इस्वर की आरादना आपके मन को सांती प्रदान करेगी आपका उत्तम प्रदसन आपके परते दिंदियों के लिए चौका देने वाला रहेगा आपके कार्रे इस थल पर आपको अपार सफलता हांसिल होगी फिर चाहे वो पद्वन्नती हो या मान सम्मान वैवसाय करने वाले जातक कुछ नया काम सुरूख कर सकते हैं जिहां दोस्तों आज आप अपना सर्वसेष्ट देने की कोशिस करें और जिसका पेढ़नाम आपको सकारात्मक रूप से मिलेगा किसी नई जगा घुमने जाने का अफसर मिलेगा जिस कारण आपकी उर्जा और उत्सा दोनों में ही व्रद्दी होगी परिवार के साथ किसी धर्मिक इस्थल पर भी आप आज जा सकते हैं जिहां दोस्तों समय आज आपके पक्ष में हैं प्रकरती आपको जोस और खुसी के माहुल का उपहार दे रही है इन उपलब्दियों का भरपूर आप उपयोग करें परिवारिक सामानजे और उनकी देखवाल करने में आपका महत्पपूर्ण योगदान रहेगा आज आपको कोई सुबसमाचार अवस्य मिलेगा जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों आपके मन पर नकारात्मक विचारों का आकर्मन होने से मन में हतासा रहेगी एनेतिक और एप्रमानिक कार्रे विबत्ती में आज आपको डाल सकता है इसलिए संबब हो तो उससे दूर ही रहे कार्रे भार की आज अधिकता रहने से मानसिक एस्वस्तता भी हो सकती है संतान की चिंता भी आज आपको रहेगी साथे साथ आपकी आमंदनी अच्छी रहेगी परन्तु आमंदनी के साथ साथ आपके खर्चों में में विरत्दी होने की संभावना है ऐसे में आपको अपनी आमंदनी और खर्चों में ताल मेल बिठाने के लिए अपने खर्चों में कटोती करनी होगी साथ साथ यदि आप वेपार करते हैं तो आपके वेपार में मुनाफ़ा होगा आप महेंगी वस्तूओं को खरीद सकते हैं परन्तु आपको अपने महेंगे सोक पर रोक लगानी होगी अन्यता आपके सामने आर्थिक संकट भी आ सकता है और दोस्तो साथ साथ जरूरत है बात चीत में गरीमा बनाए रखने की आपकी क्रोध में की गई बात किसी से मतबेद उत्पन कर सकती हैं और दूसरों से रखी गई उपेक्छा भी आपके स्वैम के लिए मायूसी पैदा करेंगे दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आपको बहुती धहरे से काम लेना होगा और प्रते कदम बहुती सोच समझ कर ही आगे बढ़ाना होगा तब ही आप एक शुक में दामपत्य जीवन का आनंद लेने में शक्षम होंगी जे दोस्तो साथ साथ जीवन साथी की भी आज तरक्की होगी लव लाइफ के मामलों में भी सितारों का आज आपको भरपूर साथ मिलेगा मानसिक दवाव के बावजूद खुस रहने की आज आप कोशिस करेंगे जिया दोस्तो जीवन साती से संबंद में मदूरता आएगी जिससे खुसनुमा माहूल बना रहेगा लव मैरिज के इच्छुक लोगों के लिए समय बहुती अच्छा है विवा के लिए निर्ने लेने का दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा कारोबार आज अच्छा चलेगा और धनलाब की आज इस्तिती रहेगी लेकिन कारेबार के अधिकता रहेगी और दिन भाग दोड में वीतेगा यदि आप नोकरी करते हैं और किसी तरह के निवेश की योजना बना रहे हैं तो उसमें आज आपको सफलता मिल सकती है और सवें के अनुसार आपको निवेश भी करना पड़ सकता है जो आपके लिए अवस्य ही लाबदाइक साबित होगा साथ साथ आज आपका नए लोगों से संपर्क बनेगा मनोरंजन के कई अवसर आपको मिलेंगे जिन से जीवन में खुसियां बढ़ेंगी परिवार के साथ अच्छा समय वैतीत आप कर पाएंगे और उनका पूर्ण सेयोग भी आपके साथ रहेगा विज्ञान एम तकनीकी से जुड़े जातकों को सफलता के लिए अधिक प्रियास करने होंगे काम्याबी के लिए जम कर मेहनत करने की आपको आवशक्ता होगी इस्टुडेंटों के लिए भी समय आज का बहुती अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तों आज किसी तरह का वाइरल समस्या उत्पन होने की संभावना हो सकती है इसलिए अपने स्वास्थ के पिर्ति आज आपको विशेष रूप से ख्याल रखने की आव populated शक्ता है आज आप अपने खानपन पर विशेष रूप से ध्यान दें अपने दिन चरिया को आज आप सुचारो रूप से सही बनाकर रखें और साथ साथ अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रुजाना योग करें, वयाम करें, स्वास्थ रहें दोस्तो बात कर लेते हैं, आज आपके लिए विशेश उपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदीशे निरवत्र होने के बाद भगवान शनीदेव जी को एक नीला फूल अरपित करें और साती सात भगवान शनीदेव के मंतर मंतर का बहुती सच्य मन से बहुती स्रद भाव से 108 बार जाप अवश्य करें और साती सात अपनी मनों काम नहीं मांगें जा दोस्तों ऐसा करने मातर शेही भगवान शनीदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल लगी है समस्त परिशानियों कंत करेंगे और आपको सीग रही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कार रहें भगवान शनीदेव के आशिरवाद से बहुत आशानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान शनीदेव का आशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैश शनीदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद